हमने आपको कल बताया था कि आज सुबह सुबह वेव म्यूजिक कंपनी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से पवन सिंह का एक छोटे से ब्रेक के बाद एक नया गाना आने वाला है, जिस गाने में पवन सिंह के साथ नम्रता मल्ला नजर आने वाली हैं। और सुबह सुबह पवन सिंह का वो गाना आता है और आपको बताते चले कि पवन के उस गाने को आए हुए आठ घंटे हो चुके हैं। मतलब जब हम अभी इस वक्त इस वीडियो को शूट कर रहे हैं तब तक पवन सिंह के गाने को आए हुए आठ घंटे हो चुके हैं और आठ घंटे के अंदर पवन के इस गाने पर आठ लाख से ज्यादा व्यूज भी आ चुका है और एक लाख से ज्यादा लोगों ने इस गाने को लाइक किया है। लेकिन हम बात करें अगर इस गाने के टीजर की, तो इस गाने के टीजर को कल वेव म्यूजिक के यूट्यूब चैनल पर रिलीज कर दिया गया था और टीजर को भी दर्शकों का उतना ही प्यार मिला जितना इस गाने को भी मिल रहा है। अगर टीजर की व्यूज की बात की जाए तो एक दिन के अंदर इस गाने के टीजर को लगभग चार लाख लोगों ने देखा है, जो कि छोटी मोटी बात नहीं है, क्योंकि आमतौर पर गानों या फिल्मों के टीजर को कम व्यूज मिलता है, कम लोग देखते हैं, लेकिन पवन सिंह के इस गाने के टीजर को भी दर्शकों ने खूब प्यार दिया। बाकी अपने Hathiyar गाने से पवन सिंह ने एक बार फिर से भोजपुरी इंडस्ट्री में माहौल बना दिया है। अपने नए गाने से पवन सिंह ने अपने दर्शकों का एक बार फिर से दिल जीत लिया है। बाकी पवन सिंह के आज ही आए नए गाने में क्या कुछ खास है, लोग क्यों इस गाने को इतना पसंद कर रहे हैं और ये गाना चर्चे का विषय क्यों बना हुआ है, हम आपको आगे की वीडियो में बताते हैं और पवन सिंह के इस नए गाने का रिव्यू करते हैं। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। देखिए, सबसे पहले तो ये समझने की जरूरत है कि वेव म्यूजिक एक बड़ी म्यूजिक कंपनी है। बड़ी होने के साथ साथ ये पुरानी म्यूजिक कंपनी भी है। ऐसे में पवन सिंह का कोई भी गाना वेव म्यूजिक कंपनी से जब आता है या आने वाला होता है तो ऑडियंस पहले से ही ये अनुमान लगा लेती है कि गाने में जरूर कुछ खासियत होगी, गाने के पीछे खूब मेहनत किया गया होगा, गाना बड़े बजट का होगा, अच्छे अच्छे लोकेशन पर गानों को शूट किया गया होगा, गाने का म्यूजिक शानदार होगा, गाने की मॉडल बेहद खास होगी। मतलब कुल मिला जुला कर वेव म्यूजिक से लोगों को काफी उम्मीद है और वेब हर बार लोगों की उम्मीद पर खरी भी उतरती है। ऐसे में वेव म्यूजिक हो या टी सीरीज जैसी बड़ी और पुरानी कंपनियों से पवन सिंह का कोई भी गाना आने वाला होता है तो ये पहले से ही निश्चित होता है कि गाना सुपर डुपर हिट होगा, क्योंकि इससे पहले वेव म्यूजिक से ही पवन का एक और गाना आया था जो आज से करीब करीब तीन हफ्ते पहले आया था और इस गाने का नाम है मेहरारू मिलल गाय। पवन के साथ इस गाने में मॉडल क्वीन शालिनी नजर आई है और तीन हफ्ते के अंदर पवन के इस गाने को दस मिलियन से ज्यादा लोगों ने देखा है। और एक बार फिर से पवन इसी कंपनी से अपना आज एक नया गाना लेकर आए हैं और इस गाने की सबसे खास बात यह है कि गाने का स्टार्टिंग बहुत शानदार है। मतलब गाने की शुरुआत में पवन का बैक लुक दिखाया गया है, उसके बाद बीच में नम्रता मल्ला की भी एक झलक देखने को मिलती है। पवन इस गाने में रंगदार का रोल प्ले किए हैं। ऐसे में पवन का गाना शुरू होने से पहले पवन कुर्सी पर बैठकर सिगरेट पीते हुए, आंख पर चश्मा लगाए हुए गुंडा की तरह नजर आते हैं और पीछे उनके बहुत सारे लोग हैं जो हाथ में राइफल लेकर खड़े हैं। इसी बीच नम्रता मल्ला आती हैं और गाना शुरू होता है। बाकी गाने को छोटू शिकारी ने बहुत ही जबरदस्त लिखा है। गाना जब आप एक बार सुनना शुरू करेंगे तो बीच में आपको छोड़ने का मन ही नहीं करेगा। गाने का हुकलाइन इतना तगड़ा है कि गाना खत्म होने के बाद भी आपको लगेगा कि गाने का एक दो और पैराग्राफ होना चाहिए। बाकी प्रियांशु सिंह के म्यूजिक का कुछ कहना ही नहीं है। छोटू शिकारी ने जितने सुंदर ढंग से गाने को लिखा है, प्रियांशु सिंह ने उतने ही सुंदर ढंग से इस गाने को अपना, इस गाने में अपना संगीत दिया है। मतलब प्रियांशु सिंह ने भी इस गाने को बड़े ही खूबसूरत तरीके से अपनी म्यूजिक से सजाया है। बाकी नम्रता मल्ला का तो कोई जवाब ही नहीं है, वो अपने आप में बवाल हैं। वो जिसके साथ भी जिस भी गाने में नजर आती हैं वो गाना हिट ही होता है, चाहे वो नीलकमल सिंह का कोई गाना हो या पवन सिंह का लाल घाघरा गाना हो। बाकी बात करें वीडियो के लोकेशन की, तो इस गाने को बहुत ही शानदार लोकेशन पर शूट किया गया है और गाने का पूरा वीडियो देखने के बाद लगता है कि इस गाने के पीछे खूब खर्चा किया गया है, क्योंकि गाने में बहुत सारे लोग नजर आ रहे हैं। गाने में अलग-अलग लोकेशन नजर आ रहा है। पवन सिंह और नम्रता मल्ला दो लुक में नजर आ रहे हैं। ये सब देखकर कहीं ना कहीं लगता है कि गाना बड़े बजट का गाना है। इसके अलावा गाने का क्वालिटी बहुत शानदार है, जिसकी वजह से गाना खूब आकर्षक लग रहा है। मतलब कुल मिला जुलाकर गाना आने से पहले पवन सिंह के फैंस ने इस गाने के लिए जैसा अनुमान लगाया था, जैसा उम्मीद किया था, वो गाना बिल्कुल उम्मीद पर खरा उतरा है। और एक बार फिर से पवन सिंह ने अपने दर्शकों को वैसा गाना दिया है जैसा दर्शक पवन सिंह से उम्मीद करते हैं। बाकी आपको पवन सिंह का नया गाना Hathiyar कैसा लगा, अपनी राय बताइएगा। वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।